जी अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Pakistan Stock Kinetic. उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी trading के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। देखते हैं जी कि मार्केट की आज क्या सूरत हाल रही और कल आने वाले दिन में मार्केट जो है वो किस तरह से परफॉर्म कर सकती है। आने वाले दिनों में कौन-कौन सी ऐसी न्यूज़ हैं नेशनली जो मार्केट पर इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती हैं, उस पर भी थोड़ा बात करने की कोशिश करेंगे। आज जो है जी वो माशाल्लाह मार्केट ने जो है वो 100 पॉइंट निकाले हैं। देखिए जिस दिन हम बात कर रहे थे जुम्मे वाले दिन की क्लोजिंग की और वो वीडियो मैंने शायद संडे वाले दिन अपलोड की थी। उस दिन मैंने गुजारिश की थी कि हमारी कैलकुलेशन के मुताबिक या हमारी उम्मीद के मुताबिक जो है जुम्मे वाले दिन मार्केट को छः सॉरी तीन सौ पॉइंट्स जो है वो प्लस होना चाहिए था, जबकि वो 300 पॉइंट प्लस नहीं हुई थी। तो ये कुछ अपनी अपनी एक्सपेक्टेशंस होती हैं और जिसकी बुनियाद पर हमारी ये राय थी कि मार्केट जो है इसके ऊपर प्रेशर जो है वो बना रह सकता है और मार्केट के अंदर कुछ परफॉर्मेंस जो है वो बनती हुई ज़्यादा नज़र नहीं आ रही। और लास्ट डे की जब हमने कैंडल डिस्कस की थी तो उस वक्त मैंने ये ज़िक्र किया था कि मार्केट की आज की मूव से कम अज़ कम मैं खुश नहीं हूँ। अब जब हम कैंडल पर जाएंगे तो फिर देखेंगे कि आज की कैंडल क्या है, फ्राइडे वाले दिन की कैंडल क्या थी और इस बेस पर आने वाले दिनों में क्या हो सकता है। आगे चलते हैं जी और ऑल शेयर की बात करते हैं, उसमें से भी 100 पॉइंट्स निकले हैं। अब ये देखिए, ये एक बड़ी ना सिग्निफिकेंट चीज़ है कि ऑल शेयर में से भी तकरीबन 92 पॉइंट्स निकले हैं और केएसई में से भी 92 पॉइंट निकले हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वही शेयर्स हैं जिनमें डिक्लाइन आया है, जो ऑल, क्योंकि देखिए ऑल शेयर के अंदर तो सारे ही शामिल हैं, तो के एस ई हंड्रेड में चूंकि 100 पॉइंट्स निकले हैं तकरीबन और ऑल शेयर में से भी उतने ही निकले हैं, इसका मतलब ये है कि जिन शेयर्स के अंदर डिक्लाइन आया है ये वही हैं सिर्फ जो <laughs> जिनका ताल्लुक के एस ई हंड्रेड के साथ है। तो बाकी जो शेयर्स हैं उनके अंदर ख़ास तौर पर कुछ डाउनफॉल या डिक्लाइन जो है वो देखने को नहीं मिला। उसकी एक वजह जो है वो मार्केट के अंदर वॉल्यूम का ना होना भी है। के एम आई थर्टी की बात करें तो कुछ भी नहीं निकला। तो आज जो है वो चीज़ें अपनी ही जगह पर स्टेबल रही हैं ज़ीरो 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 पर। देखिए ये जो ज़ीरो ज़ीरो पर खड़ी रही हैं, आ, ये एक प्लस साइन भी है और एक नेगेटिव भी है। देखिए प्लस किस हवाले से है? प्लस इस हवाले से है कि आज मॉनेटरी पॉलिसी का भी ऐलान होगा और मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से जब इस तरह की सिचुएशन हो तो इसका मतलब ये होता है कि इन्वेस्टर या ट्रेडर जो है वो अपने आप को थोड़ा रोके हुए है, ना उसने चीज़ें सेलिंग की हैं, ना उसने चीज़ें बाय की हैं और वो सिर्फ थोड़ी बहुत पोजीशन रख के बैठा हुआ और वो देखना ये चाह रहा है कि गवर्नमेंट की नेक्स्ट मूव क्या हो सकती है। देखिए मॉनेटरी पॉलिसी में जो स्टेट बैंक ने फैसला करना है वो तो हम सबके सामने आ ही जाएगा, लेकिन कुछ जो अपनी राय होती है, मेरी राय में अब जो मज़ीद है वो इंटरेस्ट रेट के अंदर इजाफ़ा पाकिस्तान के लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित होगा। लिहाजा मेरा ये ख्याल है कि शायद इस किस्म की कोई हिमाकत ना की जाए, लेकिन किसी भी चीज़ की इनसे तवक्को की जा सकती है। तो बहरहाल मेरा ये ख्याल है कि इस मेरी ये राय है, कैसा कह लें, मेरा ये वो क्या कहते हैं ख्वाहिश कह लें कि अब जो है वो <laughs> मज़ीद इंटरेस्ट रेट के अंदर इजाफ़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर इजाफ़ा होता है, चाहे वो कुछ बेसिस पॉइंट ही क्यों ना हो, तो उसका इम्पैक्ट इकॉनमी पर तो आएगा और उसके साथ साथ वो मार्केट को भी ले दे जाएगा। आगे चलते हैं। आ, और दूसरी जो एक चीज़ है, चूँकि अब जो है वो तकरीबन 24 तारीख हो चुकी है और चंद दिन पहले आपको याद होगा कि मार्केट सॉरी हुकूमत ने जो है वो IMF से गुजारिश की थी कि जी आपने जो हमारा इम्तहान ली इम्तहान लेना है उस पर्चे की डेट जो है वो ज़रा आप चेंज कर दें। तो IMF ने पाक हुकूमत पाकिस्तान की दरख्वास्त पर मेरा ख्याल है कि शायद या तो 28 तारीख रखी है या 29 रखी है, इन दोनों में से एक है। इसमें रिव्यू होगा, तो उस रिव्यू के बाद जो है वो IMF फैसला करेगा कि उसने पाकिस्तान को अगली किस्त जो है वो जारी करनी है या नहीं करनी, या बाकी जो भी मामलात हैं इनके। अब मेरा ये ख्याल है कि बेसिस पॉइंट बढ़े या ना बढ़े, मेरा नहीं ख्याल कि बढ़ेंगे, लेकिन ये जो IMF वाला मामला है मेरा ये ख्याल है कि ये सॉल्व हो जाएगा। तो IMF का मामला जब सॉल्व होगा तो उससे भी इन्वेस्टर का जो आ, क्या कहते हैं जी उसको एतमाद जो है वो थोड़ा सा बहाल होगा कि चलें कुछ अरसे के लिए ही सही, लेकिन आ, आ, हमारी जो जान है वो थोड़ी सी सुखी हो जाएगी। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि देखिए मैं ये क्यों कह रहा हूँ या मेरी ये क्यों राय है कि जी IMF वाला मामला जो है वो सॉल्व हो जाएगा। उसकी रीज़न ये है कि सर इनको कुछ भी करना पड़े, इनको डॉलर्स की ज़रूरत है। अब डॉलर्स की ज़रूरत जो है वो किस सेंस में है, वो आप यूँ समझ लीजिए ना कि इस वक्त हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, जिसको हम लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट के दरमियान फ़र्क कहते हैं, वो इस वक्त तकरीबन कोई five billion dollar per month है। ये मैं आज ज़रा थोड़ा सा किसी और तरफ ले गया हूँ आपको, लेकिन ये थोड़ा सा समझ लीजिएगा ताकि आने वाले दिनों में शायद आपको इसके थोड़ा सा फ़ायदा हो अपने शेयर्स के अंदर मूवमेंट लेने के लिए। अब करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो इस वक्त जो एवरेज चल रही है ना वो तकरीबन 1.5 की है और 1.5 के हिसाब से ये तकरीबन कोई 18 अरब डॉलर बनते हैं। 18 डॉलर नहीं बनते सर जी, 18 अरब डॉलर बनते हैं और हमारी सूरत हाल कितनी ख़राब है ये हम सबको पता है। बाकी मैं मज़ीद तफसील में नहीं जाऊंगा, सिर्फ बताने का मकसद ये है कि हमें चूँकि अभी जो दूसरे मामलात हैं इन्फ्लेशन ये वो उर्लम परलम में उनकी बातें नहीं कर रहा, सिर्फ सिंपल एक जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो 18 अरब डॉलर का कैलकुलेट हो रहा है। ये मेरी एक सिंपल सी कैलकुलेशन में। अब इस सूरत हाल के अंदर एक एक साइन कि हमें हर सूरत में IMF की शराइत पूरी करना पड़ेंगी। दूसरी बात दूसरी बात यह है कि हमने जो अपना रिव्यू जो है वो उनसे कहा कि आप आगे ले जाएं 28 या 29 तारीख को। सर ये आगे करने की भी यही वजह थी कि अंदर खाते तो पता लग जाता है ना कि हमने कितना काम किया है और कितना काम नहीं किया। तो रिसोर्सेज भी होते हैं हुकूमतों के ना इदारों के अंदर। तो मेरा ये ख्याल है कि ये जो डेट आगे बढ़ाई गई थी इसकी बुनियाद पर जो भी कड़वे फैसले करने पड़े हुकूमत के मुल्क के ख़िलाफ़ हों हक में हों, अभी हम इस इस पर बहस नहीं कर रहे। तो मेरा ये ख्याल है कि ये IMF वाला मामला सॉर्ट आउट हो जाएगा। आगे चलते हैं जी। चलें ये देखिए ये stock market जो है, मैं अक्सर एक बात कहा करता हूँ कि सर ये <laughs> चाय पीने वालों का बिजनेस है, उसकी वजह ये चाय कॉफ़ी पीने वालों का बिजनेस है, उसकी वजह ये है कि यार ये चूँकि लम्हा ब लम्हा आपके पैसे ऊपर नीचे हो रहे होते हैं, तो इसलिए हमें बहुत सारी चीज़ों पर जो है वो नज़र रखना पड़ती है। मॉनेटरी स्टेट बैंक क्या कर रहा है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, खुदा न खास्ता लॉ एंड ऑर्डर की क्या सिचुएशन है, मुल्क के अंदर कोरोना की क्या सिचुएशन है। तो ये कारोबार ऐसा है कि इससे सारी चीज़ें लिंक्ड होती हैं। अब देखिए ये शुरू में ही काफ़ी सारी बातें हो गई। अब मुझे एक और बात याद आ गई और वो ज़ाहिर सी बातें करनी पड़ेगी। मेरे उस्ताद साहब फरमाते हैं कि ये जो stock market होती है ना, ये किसी भी मुल्क को की इकॉनमी को जांचने का एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट होती है। ये ये मैं एक बात, क्योंकि माशाल्लाह बहुत पढ़े लिखे लोग भी जो है वो हमारी वीडियोस जो हैं वो सुनते हैं, तो मैं ये इसको थोड़ा सा थोड़ा क्लैरिफाई कर दूं कि इसकी बुनियाद पर फैसला नहीं होता। ये आप यूँ ये मैं आप समझ लीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है ना। तो यूँ समझ लीजिए कि ये जो stock market होती है किसी भी मुल्क की, ये उसका एक थर्मामीटर होती है। थर्मामीटर से मुराद ये है कि इसकी बुनियाद पर आप ये चेक कर सकते हैं कि बुखार तेज़ है या बुखार नहीं है, बस इसका सिर्फ इतना ताल्लुक होता है। तो इसलिए stock market एक बहुत इम्पोर्टेंट जो है वो बिजनेस है किसी भी मुल्क के अंदर। इसलिए मुल्क के अंदर किसी भी किस्म का कुछ मामलात हों तो उसका जो डायरेक्ट इम्पैक्ट आता है ना, जहां से आप इसको माप सकते हैं, मुल्क के हालात को मापने का सबसे आसान इंस्ट्रूमेंट stock market होता है पूरी दुनिया के अंदर। ठीक है ना, कि मुल्क दुरुस्त सिमत में जा रहा है, नहीं जा रहा, खुदा न खास्ता कोरोना बढ़ गया, ठक करके सबसे पहला इम्पैक्ट आपको stock market पर नज़र आता है। अच्छी बात हो गई तब भी stock market पर इम्पैक्ट आपको नज़र आएगा, खुदा न खास्ता कोई बुरी बात हो जाती है, कोई नुकसान हो जाता है तो उसका भी इम्पैक्ट stock market पर सबसे पहले नज़र आता है। तो इसलिए कहा जाता है कि stock market जो है ये सबसे अहम इंडिकेटर होता है किसी मुल्क के मामलात को जांचने के लिए। तो बहरहाल आज जो है वो आगे जाने से पहले काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो हमने डिस्कस की। मैं अक्सर आप लोगों से कहा करता हूँ कि यार देखिए शेयर्स के मामला चलते रहते हैं, ये शेयर खरीद लें, ये कर लें, वो कर लें, स्टॉप लॉस लगा लें जी, ये कर लें, वो भी कर लें, इस सेक्टर में से ले लें, उस सेक्टर में से ले लें। लेकिन इसके साथ साथ ये चीज़ ज़रूर सीखा करें कि भाई ये stock market का इन्हिसार किन चीज़ों पर है, ठीक है ना। तो ये चंद अल्फाज बोलने के लिए सिर्फ ऐसा नहीं होता कि हम वो क्या कहते हैं आ, कुछ चीज़ों को नहीं देखते, हमें बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, बहुत कुछ देखना पड़ता है, आ, फिर कहीं जाके हिस्ट्री को देख के जो है वो थोड़ा बहुत एनालिसिस होता है, ठीक है ना। तो बहरहाल आगे चलते हैं, काफ़ी बातें जो हैं वो आज शुरू में हो गई। सर्किट ब्रेकर की बात करते हैं जी। वेरी गुड। आठ कंपनियां पर क्या है, सैफ पावर हुआ, देखिए बड़ी बात है जी। इसके बारे में भी कहीं कोई न्यूज़ तो नहीं है, इन्होंने को अठतीस, वो क्या कहते हैं, अठतीस रुपये का या तीस रुपये का कोई डिविडेंड देने का प्रोग्राम हो, मेरे इल्म में नहीं है भाई, और मुझे मुझसे सवाल भी ना पूछिएगा, ये वैसे ही मेरे जहन में आया तो मैंने बोल दिया। मेरे पास किसी किस्म की कोई न्यूज़ नहीं है और मैंने और मेरे किसी भी क्लाइंट के पास इस वक्त सैफ पावर नहीं है, क्योंकि अगर ऐसी कोई बात होती तो हम तो खरीदते ना। लेकिन ये वैसे ही मैंने एक बात की है कि यार कहीं कुछ ऐसा तो नहीं है, तो ज़रा पता पुता कर लें। लोअर कैप की बात करें तो बस ठीक है सूरत हाल। आगे चलें जी और ग्राफिकल व्यू का थोड़ा सा जायज़ा लेते हैं। टॉप टेन सेक्टर में आज टेक्नोलॉजी है, refineries, oil and gas marketing. Oil and gas marketing क्यों है ये अभी वो मैं टॉप टेन सिंबल्स देखता हूँ तो फिर बात करते हैं।
टॉप टेन सिंबल्स में hascol जो है वो भी मौजूद है। देखिए hascol के अंदर आज जितना वॉल्यूम लगा है मेरी उम्मीद से बहुत कम लगा है, क्योंकि आज वो न्यूज़ थी ना कि वो क्योंकि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने hascol को दिया था लोन, और अब जाके पता चल रहा है कि जी वो लोन जो दिया गया था उसमें जो गारंटीज थी या जो कुछ भी था उसमें बहुत सारी चीज़ें जो थी वो फेक थी, ठीक है ना। अब देखिए लगाने वाले दिहाड़ी लगा गए, लुटने वाले लुट गए। अब जाके ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान और ये और वो और बैंक लोन और पता नहीं क्या क्या जी, वो अब तो वो क्या कहते हैं सांप सांप निकल गया, अब तो लकीर पीटने वाली बात है। तो वो सुना है कि जी इस सिलसिले में उन्होंने कोई किसी बंदे को अरेस्ट भी किया है hascol के। तो बहरहाल बात करने का मकसद ये है, क्योंकि शख्सियात का नाम नहीं लेना चाहिए वीडियो के अंदर, तो बात करने का मतलब ये है कि मेरा ये ख्याल था ज़ाती तौर पर कि आज hascol को लो लॉक लगेगा, लेकिन नहीं लगा। ये भी एक अच्छा साइन है। साइन किन लोगों के लिए है? जिनके पास इसकी होल्डिंग मौजूद है। लिहाजा देखिए कंपनी जो है, अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात कर रहा हूँ। देखिए hascol जो है उसके पेट्रोल पंप से चल रहा है, ठीक है, रोती धोती वो कंपनी सरवाइव तो कर रही है, अभी तक वो ऑक्शन नहीं हुई, ख़त्म नहीं हुई कंपनी। लिहाजा मेरा ये ख्याल है कि अगर आप जो रिस्क टेकर लोग हैं, अगर इसकी प्राइस जो है वो कुछ साढ़े पाँच और उससे नीचे आती है तो आगे आप लोग खुद समझदार हैं। आगे चलें जी और देखते हैं टीआरजी को। टीआरजी के भी सूरत हाल जो है वो इसी के साथ मिलती जुलती सी है। बाइकों के अंदर जो है वो आज 25 मिलियन का वॉल्यूम है, कुछ नहीं है, आज वॉल्यूम बिल्कुल ना होने के बराबर था। तो लिहाजा वॉल्यूम का ना लगना भी बजाते खुद जो है वो नेगेटिविटी को, वो क्या कहते हैं जी, नेगेटिविटी का साइन है। आगे चलें जी और देखते हैं कि हमारी कैंडल क्या कहती है। देखिए कैंडल बुरी नहीं है, आज की जो कैंडल है गो के मार्केट के अंदर जो है वो देखिए 100 पॉइंट्स की कमी है, लेकिन इसके बावजूद भी मैं आज की कैंडल से इतना ज़्यादा गैर मुतमईन नहीं हूँ। मैंने कि कोई कोई बड़ी डाउनफॉल जो है वो कम अज़ कम मैं नहीं देख। देखिए ये बाज़ औक़ात वीडियो के अंदर जो मैं ये कहता हूँ ना जी, ये जो कैंडल आज की बनी है इससे मैं हैप्पी नहीं हूँ, मैं इस कैंडल से खुश हूँ, मैं इस कैंडल से खुश हूँ। देखिए इसका ये मतलब होता है कि वक्ती तौर पर मार्केट के अंदर जो जो मूवमेंट चल रही है वो किस तरफ जा रही है, ताकि मार्केट के अंदर बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जो हम शॉर्ट टर्म के लिए लेते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो हम डेली बेसिस पर लेते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो हम मीडियम टर्म्स के लिए लेना होते हैं, और बहुत सारे ऐसे फैसले हैं जो हमने लॉन्ग टर्म के लिए लेने होते हैं।
तो लिहाजा ये जो लम्हा ब लम्हा बदलती हुई मार्केट और हालात हैं, इसकी बुनियाद पर हम अपने इन तमाम फैसलों के ऊपर नज़र सानी करते हैं। stock market में ऐसा नहीं होता कि जी आपने जो चीज़, मैंने जो चीज़ सोच ली बस उसी के मुताबिक मैंने काम करना है। नहीं सर, मुझे जैसे मार्केट कहेगी मैं उस तरह से काम करने की कोशिश करूंगा। और जो मार्केट की अच्छा बच्चा बन के बात मानता है, फिर मार्केट उसको टॉफ़ियाँ भी देती है। <laughs> ठीक है ना? तो बहरहाल हंसी मजाक तो आपको पता है हमारी वीडियो के अंदर थोड़ा बहुत चलता रहता है, क्योंकि stock market बड़ा खुश्क मजमून है, तो ज़रा थोड़ा सा बंदा रिलैक्स हो जाता है। तो बहरहाल आज की जो सूरत हाल है वो इतनी बुरी नहीं है। उनतीस तारीख तक जो सूरत हाल हम देख रहे हैं या हमारा जो आइडिया है वो ये है कि मार्केट कुछ थोड़ा सा इसी तरह से कुछ जिग जैग, कुछ दो सौ पॉइंट नीचे, कुछ सौ ऊपर, और उनतीस और अट्ठाईस तक जब ये सूरत हाल क्लियर हो जाएगी कि क्या होना है IMF के हवाले से, देन मार्केट के अंदर एक जंप या एक बड़ी डाउनफॉल जो है वो देखने को मिल सकती है। लेकिन मेरी जो एक खुश फहमी समझ लीजिए, मेरी ख्वाहिश समझ लीजिए, वो ये है कि IMF वाला मामला क्लियर हो जाएगा। आगे चलते हैं जी और देखते हैं, बाकी और कुछ ज़्यादा आज डिस्कस करने वाला नहीं है। कैंडल के अंदर साइडवेज रहेगी मार्केट। आरएसआई को देखते हैं कि वो क्या कहती है, क्या उसका भी मूड जो है वो yes the same thing, there is no difference. आप ये देखिए किधर गया भाई, ये देखिए बिल्कुल कुछ नहीं है। जो आपकी आरएसआई है वो स्ट्रेट है, साइडवेज है मार्केट। आ, उसके बाद आपका जो मैकडी है, आपका मैं इसलिए कहता हूं कि वो मेरा नहीं है <laughs> इसलिए वो आप ही का है। मैकडी जो है जी वो अपनी बात पर कायम है और आज भी इसने जो हिस्टोग्राम जनरेट किया है वो मार्केट के अंदर बढ़ती हुई नेगेटिविटी को जाहिर कर रहा है। फिर आपकी जो ट्रेंड लाइन, सॉरी जो सिग्नल लाइन है उसमें आप देखिए कि जो डिस्टेंस है दो लाइनों के दरमियान, रेड और ब्लू के दरमियान, ये हर गुजरते हुए दिन के साथ बढ़ता चला जा रहा है। लिहाजा मैकडी के मुताबिक ये है कि हालात आने वाले दिनों में मज़ीद ख़राब होंगे। आरएसआई जो है वो ये कहता है कि चीज़ें जो हैं, मैं दोबारा रिपीट कर दूँ, जो आपका मैकडी है, मैकडी ये कहता है कि आने वाले दिनों में हालात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। आरएसआई जो है उसका ये कहना है कि चीज़ें जो हैं वो साइडवेज रह सकती हैं, कुछ ज़्यादा जो है वो मार्केट के अंदर डाउनफॉल या अपसाइड मूवमेंट देखने को नहीं आ सकती।
और हमारा कहना ये है कि जी मार्केट जो है वो इसी रेंज के अंदर मूव करेगी और 28 तारीख के बाद जब इंशाल्लाह IMF का मामला सॉल्व हो जाएगा तो फिर चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। खुश रहें, आबाद रहें, अपने खून पसीने की कमाई को इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा बहुत एनालिसिस ज़रूर किया करें। और मैं अक्सर अपने क्लाइंट से भी एक बात कहता हूँ, हालांकि वो फ़ीस देते हैं मंथली और फिर हम उनको गाइड करते हैं, उसके बावजूद भी मैं उनसे ये कहता हूँ कि सर हमारी तरफ से जो रिकमेंडेशंस आपको मिलें उनको भी आप आंखें बंद करके उसके ऊपर अमल ना किया करें। दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार पीस फ़ीस आप देते हैं, लगाना आपने करोड़ों रुपया होता है, ठीक है। तो हमारी बताई हुई बात को भी आप रीचेक किया करें। और अगर सारी चीज़ें, सारे इंडिकेटर्स, सब कुछ अगर आपको इजाज़त दे रहा हो कि जी आप हमारे बताए हुए या आपके अपने एनालिसिस पर कोई बाइंग करनी चाहिए और आपका अगर दिल ना ना माने तो यकीन कीजिए कि वो ट्रेड ना किया करें। ये मैं अक्सर ये बात कहा करता हूँ कि आप सारे हालात मुवाफ़िक हों, सब कुछ अच्छा हो, दिल ना माने तो ट्रेड ना किया करें, नहीं तो ज़ाहरी तौर पर पैसों की सूरत में फ़ायदा होने के बावजूद भी आप रिलैक्स नहीं रहेंगे। लिहाजा इस चीज़ को भी कभी-कभी आज़मा लिया करें। चलते हैं जी, अल्लाह हाफिज़।